नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संजय खाखिल आज आप लोगों के लिए सॉर्टिंग के बारे में लेक्चर लेके आया हूँ। जो लेक्चर है उसके अंदर सॉर्टिंग में सबसे पहला है insertion sort. So insertion sort क्या होता है, बहुत ही सिंपल होता है, एक सॉर्टिंग एल्गोरिथम के हिसाब से काम करता है। लाइक हम कोई भी कार्ड प्ले कर रहे हैं तो कार्ड प्ले के अंदर अगर उसका एज ए एरे के रूप में हम उनको कार्ड्स को लेके चलते हैं तो उनको असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर में किस तरीके से हमें सीक्वेंस में लगाना है और किस तरीके से उसकी सॉर्टिंग करनी है, उसी चीज़ पे हम डिस्कस करेंगे। मैं पहले कुछ डेफिनेशंस बताता हूँ, उसके बाद में मैं आपको एग्जांपल लेकर के बताऊंगा बहुत ही अच्छे तरीके से। Insertion sort. Insertion sort is a simple sorting algorithm that work similar to the way you sort playing card in your hands. The array is virtually split into a sorted and <clears throat> unsorted part. Value from unsorted part are picked the placed at the correct position in the sorted part. <clears throat> इसके अंदर कुछ एडवांटेज हैं। पहला एडवांटेज है सिंपली इम्प्लीमेंटेशन होता है, efficient small data sets and adaptive, appropriate for the data set are already uh, substantially sorted होता है इसके अंदर। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं एल्गोरिथम की बात करता हूं तो एल्गोरिथम के अंदर वही सारी चीज़ें होती हैं कि किस तरीके से स्टेप्स इनको चली जाती हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में हम देखते हैं। एल्गोरिथम के अंदर सिक्स स्टेप होते हैं। स्टेप वन के अंदर क्या होता है, element is the first element, assume that is already sorted. पहले एलिमेंट को हम मान के चलते हैं कि ये सॉर्टेड हैं हैं। दूसरे के अंदर क्या करते हैं, pick next element and store is separately in a key. और दूसरे एलिमेंट को हम पिक करते हैं, उसको एज ए की मान लेते हैं और उसी से शुरुआत करते हैं। Now compare the key with all elements in the sorted array. Step four के अंदर बात करते हैं हम, if the element in the sorted array is smaller than the current element then move to the next element, else shift greater element in the array towards the right. और नेक्स्ट क्या होता है, insert the value and repeat until the array is sorted. और इसके अंदर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ insertion sort की क्या होती हैं, पहला होता है this algorithm is one of the simplest algorithm with simple implementation. Second होता है basically insertion sort is efficient for small data values. Third होता है insertion sort is adaptive in nature, it is appropriate for the data set which are already पार्शियली सॉर्टेड। अब इसके अंदर मैं आपको कुछ एग्जाम्पल के थ्रू बताऊंगा। एग्जाम्पल बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल के थ्रू हम सॉर्टिंग देखेंगे। सबसे पहले क्या करते हैं हम कि किस तरीके से काम करता है insertion sort. तो हम एक एरे एलिमेंट ले रहे हैं 12, 11, 13, 5 एंड 6। इन एरे एलिमेंट्स के अंदर मैंने इसको एक एरे के अंदर मैं बॉक्स में ले लिया 12, 11, 13, 5 एंड 6। इसमें एरे इंडेक्स 0, 1, 2, 3, 4 और एक आ सकता है एरे इंडेक्स 5। इस तरीके से इस सारी चीज को ले लिया। अब इसका क्या करेंगे, हम सॉर्टिंग करेंगे। सॉर्टिंग दो तरीके से कर सकते हैं। एक तो मैं आपको बताऊंगा फेज वाइज बताऊंगा, दूसरा एक नॉर्मली बताऊंगा कि किस तरीके से हम कंपेयर करते हैं और क्या करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके अंदर फेज वन के अंदर लेंगे हम। फेज वन के अंदर क्या करेंगे, हमेशा insertion sort के अंदर क्या होता है कि फर्स्ट एलिमेंट को छोड़ के हम मान लेते हैं बाय डिफॉल्ट कि ये तो ऑलरेडी सॉर्टेड है, और सेकंड एलिमेंट से क्या करते हैं हम इसके साथ कंपेयर करते हैं। कंपेयर करते हैं इफ, अगर कंपेयर करेंगे इफ 11 लेस देन 12 है, अगर 11 12 से क्या है छोटा है तो, तो ठीक है, अगर 11 12 से क्या है बड़ा है तो वो एज इट इज रह जाएगा, अगर छोटा है तो वो क्या होगा शिफ्ट होगा, नो कि स्वेप होगा। ये क्या होता है शिफ्ट होता है एक एलिमेंट आगे, और स्वेप नहीं होता कभी भी insertion sort के अंदर। तो अगर ये शिफ्ट होगा तो नेक्स्ट के अंदर क्या करेगा, जो 11 था वो कहां पर आ गया, यहां पर पोजीशन आ गया, और 12 क्या हो गया शिफ्ट हो गया। अब इसी तरीके से हम क्या करेंगे, अब नेक्स्ट पे करेंगे। नेक्स्ट में क्या करेंगे हम 13 का करेंगे, इस एलिमेंट को क्या करेंगे इसके साथ कंपेयर करेंगे। जब इस एलिमेंट को इसके साथ कंपेयर करेंगे तो देखेंगे कि 12 लेस देन 13 है, तो ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है, तो ये एज इट इज वैसा का वैसा रहेगा। अब नेक्स्ट पे हम चलते हैं। नेक्स्ट पे थर्ड फेज में जब जाएंगे हम तो अब हम क्या करेंगे, इसकी कंपैरिजन करेंगे किसका, 5 का। 5 का किसके साथ करेंगे, पहले 13 के साथ में करेंगे। 5 का 13 के साथ में करेंगे तो ये क्या हो गया, 13 इधर आ गया और 5 यहाँ पर आ गया, और ये क्या हो गया शिफ्ट हो गए एलिमेंट्स। इसी तरीके से अब क्या करेंगे, अब 5 का यहाँ से इसके साथ करेंगे, जब 12 के साथ में करेंगे तो 12 क्या हो जाएगा इधर शिफ्ट हो जाएगा और 5 इधर आ जाएगा। अब 5 का 11 के साथ में करेंगे तो अब नेक्स्ट एलिमेंट में क्या हो जाएगा, 5 यहाँ आ जाएगा और 11 इधर स्वेप हो जाएगा। तो वही हुआ, 5 क्या हुआ, 5 इधर आ गया और सॉरी फाइव इधर आ गया, इलेवन इधर शिफ्ट हो गया। अब नेक्स्ट फ़ेज़ में दोबारा से हम कंपैरिजन करेंगे। इसमें दोबारा हम जब कंपैरिजन करते हैं तो इसके अंदर क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। अब हम वापस करेंगे, ये आ गया फाइव इलेवन ट्वेल्व थर्टीन आ गया। अब मेरे पास एक एलिमेंट बच गया सिक्स, सिक्स एलिमेंट बच गया। तो अब मैं क्या करूँगा, सिक्स और थर्टीन का कंपेरिजन करूँगा। सिक्स लेस देन थर्टीन है, थर्टीन है, तो अब ये क्या होगा, शिफ्ट होगा। क्या होगा, एलिमेंट शिफ्ट होगा। तो क्या होगा, सिक्स इधर चला जाएगा, थर्टीन यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा। यही हुआ, सिक्स यहाँ आ गया और थर्टीन इधर आ गया। अब क्या करेंगे, सिक्स और ट्वेल्व के बीच में कंपेरिजन करेंगे, तो ये भी क्या हो जाएगा, सिक्स लेस देन ट्वेल्व है, तो ये क्या होगा, ये भी शिफ्ट होगा, तो ट्वेल्व इधर आ जाएगा, शिफ्ट इधर आ जाएगा, तो सिक्स इधर आ गया और ट्वेल्व यहाँ पर अपना शिफ्ट हो गया। अब क्या करूँगा मैं, सिक्स और इलेवन के बीच में कंपेरिजन करूँगा, तो यही सिक्स लेस देन इलेवन है, तो इसको भी मैं क्या करूँगा, शिफ्ट कर दूँगा एलिमेंट को, तो सिक्स यहाँ पर पोजीशन पे आ जाएगा और इलेवन यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा। ये आ गया इधर। जब ये आ गया तो अब देखेंगे five six eleven twelve thirteen, यहाँ पर ये क्या हो गया, सॉर्टिंग हो गई इसकी। जो एरे की कंप्लीट सॉर्टिंग हो चुकी है, क्या five six eleven twelve thirteen, तो ये एक कंप्लीट क्या हो गया, मेरा एरे बन के आ गया है, सॉर्टिंग एरे बन के आ गया, जिसको मैं एक फुल्ली सॉर्टेड एरे में मान सकता हूँ। इस तरीके से हम क्या करते हैं, जब असेंडिंग ऑर्डर में जब आ जाती है कोई भी वैल्यू तो उसको हम सॉर्टेड एरे के रूप में मानते हैं। दोस्तों मैं आपको अब एक बहुत ही और अच्छा एग्जाम्पल देता हूँ। ये तो मैंने स्टेप बाय स्टेप बताया, अब मैं डायरेक्ट बताता हूँ आपको। डायरेक्ट जब हम इंसर्शन की बात करते हैं तो इंसर्शन सॉर्टिंग में एक और एग्जीक्यूशन प्रोसेस देखते हैं। इसके अंदर क्या करते हैं, सपोज मेरे कुछ एलिमेंट्स एरे एलिमेंट्स हैं four three two ten twelve one five and six, तो इसकी मैं एरे इंडेक्स में मानूं तो इसका क्या आ जाएगा, जीरो, ये वन, ये two three four five six and seven, ये क्या हो गई, इसकी एरे इंडेक्स हो गई। अब मैं क्या करूंगा, सबसे पहले सबसे पहले मैं इसको बाय डिफॉल्ट इसको सॉर्टेड मान लेता हूं। अब दूसरा एलिमेंट लेता हूं, ये एलिमेंट लिया थ्री, थ्री का मैं इसके साथ क्या करूंगा, कंपेयर करूंगा। थ्री का मैंने कंपेयर किया तो ये क्या हो गया, ये यहाँ पर क्या हो रहा है, फोर ग्रेटर देन क्या है, थ्री है, फोर ग्रेटर देन थ्री है, तो अब थ्री क्या हो जाएगा, यहाँ पर स्वेप हो जाएगा, थ्री यहाँ पर वैल्यू आ गई और फोर यहाँ पर क्या हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा। अब मैं दूसरा क्या करूंगा, टू के साथ में कंपैरिजन करूंगा थ्री का, तो जब टू के साथ थ्री का कंपैरिजन करूंगा तो ये क्या हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा।
थ्री यहाँ पर आ जाएगा, फोर आगे जा रहा है और टू यहाँ का यहाँ आ जाएगा। अब फिर मैं क्या करूँगा, टेन के साथ में करूँगा, तो टेन के साथ में करूँगा तो टेन ऑलरेडी सॉर्टेड है, अपने असेंडिंग ऑर्डर में है। फिर मैं ट्वेल्व के साथ करूँगा, ट्वेल्व का देखूँगा तो ट्वेल्व भी क्या ऑलरेडी सॉर्टेड है। अब मैं थर्टीन का देखूँगा, थर्टीन का मैं कंपेरिजन, सॉरी वन का कंपेरिजन करूँगा तो वन का सबसे पहले मैं किसके साथ करूँगा, टू के साथ करूँगा। तो वन क्या है, टू से छोटा है, तो मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ शिफ्ट कर दूंगा और टू क्या हो जाएगा, नेक्स्ट पे एलिमेंट पे शिफ्ट हो जाएगा और वन टू थ्री फोर, अब टेन ट्वेल्व आ गया। अब मेरे पास फाइव एलिमेंट है, तो फाइव एलिमेंट को मैं क्या करूँगा, पहले इसके ट्वेल्व के साथ करूँगा, यहाँ शिफ्ट हो जाएगा इधर, फिर इसके साथ करूँगा यहाँ हो जाएगा, फिर इसके बाद में यहाँ पर आ जाएगा, तो ये आ गया फाइव, फाइव एलिमेंट आ गया। फिर मैं सिक्स को करूँगा, सिक्स को पहले ट्वेल्व के साथ कंपेरिजन करूँगा, यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, उसके बाद में टेन के साथ कंपेरिजन करूँगा, यहाँ शिफ्ट हो जाएगा, और उसके बाद में यहाँ फाइव के साथ कंपेरिजन करूँगा तो आफ्टर सिक्स ये यहाँ पर शिफ्ट हो जाएगा। Then finally क्या करेंगे हम, फाइनली देखते हैं तो हमारे पास जो सॉर्टेड एरिया आ रहा है, ये क्या आ गया मेरे पास में, एक सॉर्टेड एरिया बन के आ गया। इसमें one two three four five six ten और ट्वेल्व, ये क्या है, फुल्ली सॉर्टेड एरे है। तो दोस्तों इस तरीके से हम insertion sort को हम क्या करते हैं, यूज में लेते हैं। अब इसके अंदर मैं आपको एक इम्प्लीमेंटेशन, प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन के थ्रू मैं बता देता हूँ कि प्रोग्रामिंग में इसको किस तरीके से हम यूज लेते हैं। अब सी इम्प्लीमेंटेशन की जब मैं बात करता हूँ तो सबसे पहले हम हेडर फाइल डिक्लेयर करेंगे, include hash, hash include maths dot H और स्टूडियो डॉट मैथ्स फंक्शन क्यों ले, यूज में लेते हैं, क्योंकि इसके अंदर जब सॉर्टिंग करते हैं, सॉर्टिंग करते हैं तो उसके जितने भी कंपैरिजन और जितने बिट वाइड ऑपरेटर्स होते हैं वो किसमें स्टोर होते हैं, मैथ्स डॉट एच में होता है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक insertion sort लेंगे, इंटीजर एरे लेंगे और एक एन वैल्यू तक इसको क्या करेंगे, जीरो से लेके एन तक चलेंगे। अब एक की लेंगे, इंटीजर टाइप की आई लेंगे, की लेंगे और जे लेंगे। तो पहले फॉर लूप चलाएंगे, आई से I equal to one, I less than N, I plus plus, then एक की निकल के आई, की इक्वल टू एरे, जो की एलिमेंट्स है वो क्या है, की एलिमेंट्स क्या है, वो एरे है। अब मैं एक जे लूंगा, अब जे ये आई है तो अब मैं क्या करूंगा, आई से माइनस वन करूंगा, हमेशा आई से माइनस वन करूंगा कंपेरिजन, तो J equal to I minus one होगा। अब मूव कर जाएगा एलिमेंट जीरो से आई माइनस वन तक। अब नेक्स्ट पे हम चलेंगे तो ये क्या होगा, ग्रेटर देन होगा, पोजीशन एड, और पोजीशन क्या हो जाएगी, एक्सचेंज हो जाएगी current value. While J greater than equal to zero and and I Array of J greater than key अगर बड़ी है तो वो क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा, और अदरवाइज क्या होगा, जे माइनस वन होगा। और यहाँ पर क्या होगा, array J plus one equal to key निकल के आएगा। इसी तरीके से जब हम नेक्स्ट पे आगे करते हैं तो नेक्स्ट के अंदर भी क्या होगा, इसी तरीके से ये होगा, यूटिलिटी फंक्शंस को एक प्राइमरी की प्रिंट करेंगे एरे के रूप में, जो एक फंक्शंस में वॉइड प्रिंट एरे फंक्शंस लेंगे एरे टाइप का और इंटीजर टाइप का, जिसके अंदर हम एक इंटीजर आई को इनिशियलाइज करेंगे for I equal to zero, I less than N, I plus plus, जिसको हम क्या करेंगे एक आउटपुट के रूप में डिस्प्ले कर देंगे परसेंट डी इंटीजर वैल्यू को एरे के रूप में, जिसको मैं क्या करवा दूंगा प्रिंट एन नेक्स्ट वैल्यू के साथ में ये कंपेयर करके प्रिंट कर देगा। अब किसी भी टेस्ट करना है insertion sort को, अब जब फाइनली मुझे टेस्ट करना है तो मैं क्या करूंगा, मेन मेथड में जाऊंगा, मेन मेथड के अंदर जो एरे की वैल्यू लूंगा, suppose twelve, eleven, thirteen, five and six, तो इंटीजर एन इक्वल टू मैं क्या करूंगा, जीरो से array of index, array index zero से शुरुआत करूंगा, जीरो फिर वन लूंगा, फिर टू लूंगा, फिर थ्री लूंगा और फिर फोर लूंगा। इनका मैं क्या करूंगा, कंपैरिजन करूंगा जीरो से। अब insertion sort एरे और एन वैल्यू के साथ में, जिसको मैं प्रिंट एरे, इसको प्रिंट करवा दूंगा एरे ऑफ एन, और रिटर्न टाइप की वैल्यू क्या लूंगा, जीरो लूंगा। जब इसको मैं कंपाइल करूंगा तो फाइनली मेरे पास एक सॉर्टेड एरे आएगा, क्या आएगा, five, six, eleven, twelve and thirteen. इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी क्या होती है, ओ एन स्क्वायर। और ऑक्सिलरी स्पेस क्या होता है, ओ वन। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ में हमारा insertion sort खत्म हुआ। अब हम नेक्स्ट आपके साथ में सॉर्टिंग लेके आएंगे, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट सॉर्टिंग है, वो होगी सिलेक्शन सॉर्ट, जो मैं आप लोगों को नेक्स्ट लेक्चर में बताऊंगा, जिसके अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट सॉर्टिंग का मैं प्रोग्राम बताऊंगा। तब तक आप लोग मेरे साथ बने रहिए, सेफ रहिए, सुरक्षित रहिए। और कोरोना चल रहा है तो आप मास्क लगा के बाहर निकले। तब तक मेरे चैनल sanjay computer Classes को आप लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, और कोई भी आपका सजेशन हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। Thank you.